Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार टेस्टी aloo shimla mirch की सब्ज़ी। ये खाने बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है। ये बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक पैन में दो से तीन बड़े चम्मच तेल ले रही हूँ। उसमें कटा हुआ शिमला मिर्च और प्याज डाल दें। दो तीन हरी मिर्च भी डाल दें। इसे हल्का सा फ्राई कर ले। इसे ज़्यादा हमें ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो इसका कलर चला जाएगा। इसका दो मिनट के बाद इसे एक प्लेट में आप निकाल दें। अब उसी पैन में थोड़ा सा तेल और डालकर हम जीरा और दो तीन लाल मिर्च डाल देंगे। आधा चम्मच जीरा डालें। जब ये हल्का सा चटकने लगे तब इसमें आप उबला हुआ प्याज डाल दें। कुकर में मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज उबाल लिए थे। अब आप हल्का सा ढक्कन लगाकर प्याज के पेस्ट को डाल दें। प्याज में हल्का सा पानी होगा तो ढक्कन लगा के ही आप प्याज के पेस्ट को डालें। और प्याज के पेस्ट को हम अच्छे से लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। जब ये हल्का ब्राउन हो जाए तब इसमें हम पिसा हुआ टमाटर डाल देंगे। टमाटर आप खट्टा नहीं डालें, हल्का मीठा वाला ही टमाटर आप लें। अगर खट्टी वाली टमाटर है आपके पास तो उसके बीज को निकाल दें और फिर उसका पेस्ट बना लें। बीज निकाल लेने से टमाटर खट्टापन चला जाता है और उसे लो फ्लेम पर हम अच्छे से भून लेंगे। टमाटर का पेस्ट डालने के बाद मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। जब टमाटर अच्छे से भून जाए तब इसमें एक चम्मच बेसन डाल दें। बेसन को भी आपको लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए भूनना है। पानी नहीं डालें क्योंकि प्याज और टमाटर में ऑलरेडी पानी है। इसके बाद मैं यहाँ पर सूखे मसाले डाल रही हूँ, जिसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर है। इसके बाद हल्का सा पानी डाल के हम सारे मसालों को लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि मसाले हमारे सूखे थे इसलिए हल्का सा पानी डालना ज़रूरी है। तो हल्का सा ही आधा कप ही पानी डालें और इसे अच्छे से भून लें। भून जाने के बाद आप इसमें दो बड़े कटे हुए आलू डाल दें और अच्छे से इसे मिलाते हुए भून लें। फ्लेम को हम लो ही रखेंगे। इसमें हल्का सा और पानी डाल दें। पानी डालने के बाद ढक्कन लगाकर हम लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए आलू को पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट बाद देखिए इसे अच्छे से मिक्स करते हुए मिला लें और चेक करें कि आलू पक गई है या नहीं। देखिए पाँच मिनट बाद कितने अच्छे से आलू पक चुके हैं। अब इसमें मैं एक चम्मच गाढ़ी दही डाल रही हूँ। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसमें शिमला मिर्च और प्याज जो मैंने पहले भून के रख लिए थे, वो हम डाल देंगे। और लास्ट में अच्छा फ्लेवर के लिए एक चम्मच हम शेजवान सॉस डाल देंगे। शेजवान सॉस डालने से बहुत ही अच्छा और लाजवाब टेस्ट आता है। अब एक चम्मच आप गरम मसाला डाल दें। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। तो शेजवान सॉस आप ज़रूर डालें। अगर नहीं है तो आप लाल मिर्च और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब ढक कर इसे आप दो मिनट के लिए पका लें। देखिए दो मिनट बाद हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया है। ये खाने में उतनी ही लाजवाब और टेस्टी लगती है तो आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। आप एक बार ये सब्ज़ी बना के खाएँगे तो बच्चे, बड़े, छोटे सबको ये सब्ज़ियाँ बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। आप इसे एंजॉय कर सकते हैं रोटी, नान या चावल, पराठा किसी के साथ भी। तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो please like, subscribe और शेयर ज़रूर करें और फीडबैक देना ना भूलें।